नमस्कार एंड welcome friend, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द इसे सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन अवश्य प्रेस करें, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो के इन्फॉर्मेशंस आपको मिलता रहे। आज मैं आपको Adobe InDesign के अंदर यह बताऊंगा कि कैसे आप किसी भी टेक्स्ट के अंदर फ़ोटो को कैसे अंदर पुट कर सकते हैं। किसी भी टेक्स्ट हो, जैसे यहाँ पे मेरा नाम आपको दिख रहा हो, देखिए इस टेक्स्ट के अंदर मैंने फ़ोटो पुट किया है, इसके अंदर मैंने फ़ोटो डाला है। ये देखिए यहाँ पे thanks जो लिखा हुआ है, इसके अंदर भी आपको दिख, फ़ोटो दिखाई दे रहा होगा। तो आप इस तरह के टेक्स्ट के अंदर फ़ोटो आराम से बड़ी इजी वे से आप फ़ोटो इसमें डाल सकते हैं टेक्स्ट के अंदर। और आप Adobe InDesign का कोई सा भी वर्जन यूज़ कर रहे हैं, चाहे वो नया हो या लेटेस्ट वर्जन हो, किसी में भी आप टेक्स्ट के अंदर फ़ोटो पुट कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे पुट किया हुआ है, तो चलिए देखते हैं कि कैसे करेंगे। तो पहले यहाँ पे एक नॉर्मल सा पेज हम लोग ब्लैंक पेज पहले से मैंने ले रखा है। ये देखिए खाली पेज आपको दिख रहा है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग एक टेक्स्ट लिखेंगे जिसके अंदर फ़ोटो पुट करना है। तो ये जो टूल बॉक्स आपको दिखाई दे रहा है, ये जो टूल है टाइप टूल, इस पर क्लिक कीजिएगा। और जनरली क्या होता है, जब हम लोग टेक्स्ट वगैरह टाइप करने का कोशिश करेंगे क्लिक करके तो नहीं होता है। तो इसमें करना क्या होता है, टाइप टूल पे क्लिक करते हैं, उसके बाद इस तरह का टेक्स्ट ब्लॉक हम लोग बनाते हैं। ये देखिए मैंने टेक्स्ट ब्लॉक बना दिया। अब कर्सर यहाँ आपको दिख रहा होगा। अब यहाँ पे जो भी टेक्स्ट आपको लिखना है जिसके अंदर फ़ोटो पुट करना है, वो टेक्स्ट टाइप करेंगे। ये मैं टाइप करता हूँ, ये मैंने देखिए टाइप कर दिया, अपना नाम ही मैंने यहाँ पे टाइप किया। अब ये टेक्स्ट बहुत छोटा दिखाई दे रहा है, इसको हम लोग सिलेक्ट कर देंगे। और ये जो आपका कंट्रोल का पैनल यहाँ पे है, यहाँ पे 12 पॉइंट है, यहाँ से हम लोग इसका साइज वगैरह बड़ा कर देंगे। सबसे बड़ा साइज 72 ले लिया मैंने। अब ये जो टेक्स्ट है यहाँ पे जो आपको दिख रहा है, ये देखिए कितना पतला है टेक्स्ट। इसके अंदर भी फ़ोटो आप पुट कर सकते हैं, लेकिन बेस्ट यही है जो टेक्स्ट को जितना ज़्यादा थिक मोटा आप फॉन्ट यूज़ कीजिएगा, टेक्स्ट यूज़ कीजिएगा, तो ज़्यादा आपको फ़ोटो दिखाई देगा। तो इसको फिर से हम लोग सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करने के बाद इसका टेक्स्ट का हम लोग फॉन्ट थोड़ा चेंज कर देते हैं। तो ये जो फॉन्ट का जो बॉक्स आपको ऊपर दिखाई दे रहा है यहाँ पे, इस पर जाके हम लोग एक फॉन्ट लेंगे, एरियल ब्लैक लेंगे। तो ये थोड़ा सा ऊपर किया मैंने, यहाँ से मैंने एरियल चूज़ कर लिया, एरियल हो गया। और एरियल फॉन्ट जब आप चूज़ करिएगा तो नीचे देखिएगा रेगुलर बॉक्स दिखाई देगा, उसके डाउन बटन पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे देखिए ब्लैक है, ब्लैक पे जैसे ही क्लिक कीजिएगा, ये देखिए मेरा टेक्स्ट थोड़ा सा मोटा हो गया, थिक हो गया। अब क्या है, ये जो आपको बॉक्स आपको दिखाई दे रहा है, ये आपका जो जिस जगह तक हम लोगों ने टेक्स्ट ब्लॉक बनाया था तो इस तरह ये शो करता है। तो अगर आप चाहें तो इसको इस तरह, इसको थोड़ा प्रोपोर्शनली इस तरह इसको फिट कर सकते हैं। यहाँ से ड्रैग करके ये देखिए मैंने इस तरह फिट कर दिया। ये हो गया, ये सिंपल तरीका, और भी तरीका है इस फ्रेम को टेक्स्ट के साथ फिट करने के लिए। ये हो चुका है।
करने के बाद आपको क्या करना है, ये हो जाने के बाद अब ये जो टेक्स्ट है, याद रखिएगा टेक्स्ट जो है, अब इसको एक काम करना होगा, टेक्स्ट को आप यहाँ पे ये जो आपका मेनू बार है यहाँ पे यहाँ पे टाइप में जाइएगा। टाइप में जाने के बाद यहाँ पे देखिए क्रिएट आउटलाइंस है, इसका शॉर्टकट भी दिया हुआ है shift plus control plus O. तो क्रिएट आउटलाइंस अगर नहीं कीजिएगा तो टेक्स्ट इसके अंदर नहीं आएगा। तो क्रिएट आउटलाइंस पे क्लिक कर दिया हम लोगों ने। तो अब क्या हुआ, इस टेक्स्ट को देखिए मैं ड्रैग कर रहा हूँ, थोड़ा सा इसको ड्रैग करके ये आउटलाइन इसको आप चेंज वगैरह, इसका जो ये सब नोड वगैरह चेंज कर सकते हैं, लोगो वगैरह बना सकते हैं। तो फिलहाल वो बाद का मैटर है। तो सिंपली मैं इसको ड्रैग करके थोड़ा सा और ये आउटलाइन बन चुका है। ये हो जाने के बाद आपको बाहर क्लिक कर देना है। बाहर क्लिक इसको अनसेलेक्ट रखना है। अब हम लोग फ़ोटो लेकर आते हैं, इसे सिलेक्ट नहीं करना है, याद रखिएगा बाहर क्लिक कर दीजिएगा क्रिएट आउटलाइन के बाद। उसके बाद आपको क्या करना है, ये जो टूल है सिलेक्शन टूल पे क्लिक कीजिए, फाइल में जाइए, जाने के बाद नीचे आइए, यहाँ पे देखिए प्लेस है, प्लेस पे क्लिक कीजिएगा तो इस तरह का प्लेस का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। अब जिस जगह भी आपने फ़ोटो रखा है, चाहे वो आपका डेस्कटॉप हो, चाहे वो आपका सी ड्राइव हो, ई ड्राइव हो, जिस जगह भी आपने रखा है तो फ़ोटो यहाँ से आप ला सकते हैं। तो यहाँ पे अंशु नाम का एक फ़ोल्डर है, उसके अंदर बहुत सारे फ़ोटो हैं यहाँ पे। अब मैं यहाँ से एक फ़ोटो लेता हूँ, ये देखिए ये फ़ोटो है, एक फ़ोटो आपको दिखाई दे रहा है, एक कपल का फ़ोटो है, इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद ओपन पे क्लिक कर देंगे। करने के बाद जो भी आप जब आप फ़ोटो प्लेस के माध्यम से लेकर आते हैं तो आप माउस पॉइंटर हिला के देखिएगा तो क्या होता है, जिधर जिधर माउस पॉइंटर लीजिएगा फ़ोटो आपको दिखाई देगा, मतलब आपके माउस पॉइंटर के साथ ये फ़ोटो लोड हो चुका है। अब आपको कुछ नहीं करना, सिंपली इस तरह फ़ोटो को आपको ड्रैग कर देना है। तो फ़ोटो यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे होता क्या है, जैसे फ़ोटो को जब हम लोग बड़ा या छोटा, जैसे मैं देखिए फ़ोटो को छोटा कर रहा हूँ या बड़ा कर रहा हूँ तो क्या हो रहा है, देखिए ये जो जगह है खाली हो जा रहा है, फ़ोटो स्केलिंग हो रहा है, लेकिन क्या है फ़ोटो देखिए कट जा रहा है, क्रॉपिंग जैसा हो जा रहा है। तो मतलब ये जो खाली जगह पे ये फिट नहीं बैठ रहा है। तो फ़ोटो को फिट करने के लिए सिंपल बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन सिंपल तरीका आपको दिखाता हूँ। जब भी आप इस तरह का प्रॉब्लम हो तो यहाँ पे आप कंट्रोल पैनल में देखिएगा, यहाँ पे कुछ ऑप्शन आपको दिखाई देगा, fill frame proportionally, fit content proportionally. अगर फिट कंटेंट प्रोपोर्शनली पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का दिखाई देता है, देखिए इस तरह। अब इसको अगर यहाँ पे क्लिक करेंगे, फिल फ्रेम प्रोपोर्शनली करेंगे तो इससे ऐसे पूरा का पूरा जो खाली जगह था यहाँ पे फिल हो जाएगा। और मान लीजिए नीचे वाला पोर्शन देखिए, नीचे कटा कटा दिख रहा है, ये देखिए यहाँ तक ला देते हैं, ये देखिए आगे। तो ये दो ऑप्शन के माध्यम से, इसके माध्यम से, इसके माध्यम से आप फोटो को फिट एडजस्ट कर सकते हैं। तो फोटो तो यहाँ पे आ चुका है, स्केलिंग कर लिया। अब आपको क्या करना है, इस फोटो को सिलेक्ट करना है, उसके बाद एडिट में जाना है। अब यहाँ से आपको फोटो को कट कर देना है, याद रखिए कट करना है। तो कट जाए, कट करने के बाद फोटो यहाँ से आपको दिखाई कट चुका है फोटो। अब आपको क्या करना है, ये जो टूल है सिलेक्शन टूल, इस पर क्लिक कीजिए और टेक्स्ट पे क्लिक कीजिए। टेक्स्ट अब सिलेक्ट, सिलेक्ट हो जाएगा। देखिए टेक्स्ट आपको सिलेक्ट हो गया, ये चारों तरफ आपको स्क्वायर इस तरह ब्लू लाइन आपको दिखाई देगा, इसका मतलब टेक्स्ट सिलेक्ट हो गया।
और फ़ोटो को हम लोगों ने काट दिया है। उसके बाद आप मेनू बार में जाइएगा, एडिट में जाइए और थोड़ा सा नीचे आइए, यहाँ पे पेस्ट है और दूसरा देखिए पेस्ट इनटू, इसका शॉर्टकट भी दिया हुआ ऑल्ट प्लस कंट्रोल प्लस भी। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, पेस्ट इनटू पे क्लिक कर देना है। तो पेस्ट इनटू पे जैसे ही हम लोगों ने क्लिक किया, देखिए यहाँ पे यहाँ पे जो फोटो है यहाँ पे आ चुका है, लेकिन देखिए कुछ हिस्सा जो फोटो टेक्स्ट का है वो देखिए यहाँ पे बाकी यहाँ पे रह चुका है, यहाँ पे खाली हो चुका है। तो जनरली क्या है, इधर खाली हो गया तो फोटो को पूरा का पूरा टेक्स्ट के हिसाब से फिट करना है। तो सिंपली आप यहाँ पे जाइएगा, ये देखिए फिट कंटेंट टू फ्रेम, इस पर अगर क्लिक कर दीजिएगा तो देखिए यहाँ पे आपको दिखाई देगा, ये देखिए फ़ोटो यहाँ पे पूरा का पूरा टेक्स्ट के अंदर फिट हो जाएगा। और भी ऑप्शन है, इसको एक एक करके यूज़ करके देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा, बहुत मुश्किल नहीं है। ये इसके अंदर फ़ोटो आ चुका है, इसको थोड़ा सा अगर मैं ड्रैग करता हूँ, ये देखिए यहाँ पे देखिए ड्रैग कर रहा हूँ तो देखिए ध्यान से देखिए, मैं टेक्स्ट देखिए यहाँ पे बाकी रह गया, लेकिन फ़ोटो इसके साथ यहाँ पे एडजस्ट नहीं हुआ है। तो सिंपल है, इस पर आप फिट कंटेंट टू फ्रेम पर क्लिक करिएगा तो फोटो भी इसके साथ एडजस्ट इस तरह का एडजस्ट हो जाएगा। तो ये दो चार ऑप्शन है, इसका यूज़ करके करके देखिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा, सिंपल है, कोई मुश्किल नहीं है। तो इस तरह आप फ़ोटो को देखिए टेक्स्ट के अंदर पुट कर दिया हम लोगों ने। अब सवाल उठता है कि इसमें जो आउटलाइन है इसको भी आप चेंज कर सकते हैं, इसमें कुछ इफेक्ट वगैरह भी दे सकते हैं। तो आउटलाइन देने के लिए सिंपल इस पर क्लिक करके रखिएगा और ये जो आपको ये जो आपको कंट्रोल का जो पैनल है, यहाँ देखिए ज़ीरो लिखा हुआ है, इस पे आके यहाँ पे अगर मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे ये देखिए one point two point three point यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो हल्का हल्का आप देखिए आपको आउटलाइन दिखाई देगा। अभी थ्री पॉइंट है तो यहाँ से चूज़ करके मान लीजिए हम कर देते हैं सेवन, तो देखिए हल्का सा आपको देखिए यहाँ पे पॉइंट आपको दिखाई दे रहा होगा, इसका आउटलाइन दिखाई दे रहा है। आउटलाइन को कलर करने के लिए यहाँ पे देखिए फिल कलर, नीचे देखिए यहाँ पे स्ट्रोक है, इस पर क्लिक कीजिए। अब जो भी कलर लेना है देखिए आउटलाइन का कलर आपको दिख रहा होगा, देखिए यहाँ पे दिख रहा होगा। तो इस तरह इसका आउटलाइन भी इसको थोड़ा थिक कर सकते हैं, इसको अट्रैक्टिव बना सकते हैं। अब इसके पीछे आप इफेक्ट भी दे सकते हैं टेक्स्ट के साथ साथ इफेक्ट करने के लिए। इस पर राइट क्लिक कीजिए, यहाँ पे देखिए इस पर क्लिक कीजिएगा, उसके बाद राइट क्लिक कीजिए, पहले इसके आउटलाइन पे क्लिक कीजिएगा जिससे ये पता चले इसका फ्रेम पूरा सिलेक्ट हो गया है। अब इस पर राइट क्लिक कीजिएगा तो एक ड्रॉप डाउन यहाँ से लिस्ट आएगा जिसमें इफेक्ट्स है। इफेक्ट्स में जाके कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं, तो यहाँ पे ड्रॉप शैडो यूज़ कीजिए, ज़्यादा बेहतर है। तो जैसे ही ड्रॉप शैडो पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे प्रीव्यू का जो बटन है, इफेक्ट का जो ये आपका डायलॉग बॉक्स है, यहाँ पे प्रीव्यू का इसको ऑन रखिएगा, जिससे ये होगा फ़ायदा ये होगा कि जो भी आप काम कीजिएगा यहाँ पे वो शो करता है, साइड में आप देख भी पाइएगा। तो ड्रॉप शैडो सिलेक्टेड है, सेटिंग ऑब्जेक्ट ठीक है, ब्लेंडिंग मोड में मल्टीप्लाई दिया हुआ है, यहाँ से हम लोग नॉर्मल कर देते हैं, नॉर्मल कर देंगे। और यहाँ से डिस्टेंस अगर बढ़ाते हैं तो आपका शैडो का जो डिस्टेंस है देखिए यहाँ पे पीछे आपको दिख रहा होगा, ये शैडो आप दिखाई दिख रहा है परछाई। यहाँ पे कलर वगैरह भी आप इसको चेंज कर सकते हैं, जो आपको कलर अच्छा लगे यहाँ से आप चेंज कर दीजिए। ये देखिए जैसा आपको जनरली हम लोग ब्लैक ही यूज़ करते हैं शैडो में। उसके बाद ओके पे क्लिक करते हैं। अगर आपको लगता है कि शैडो जो पीछे दिया हुआ थोड़ा सा ज़्यादा डीप हो गया तो यहाँ पे ओपेसिटी है, उसको यहाँ से उसका हैंडल है, यहाँ से कम ज़्यादा आप पीछे शैडो का कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ से एंगल वगैरह भी आप चेंज कर सकते हैं, जो आप ड्रॉप शैडो जो लगा चुके हैं पीछे में उसका चेंज कर सकते हैं।
तो यहाँ पे आप देख लीजिए, ये देखिए मेरा ये देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पे आ चुका है, देख लीजिए, ये देखिए ये। तो इस तरह हम लोग किसी भी, याद रखिएगा, किसी भी टेक्स्ट के अंदर जब भी आप फ़ोटो पुट करना है तो टेक्स्ट को हमेशा याद रखिएगा, टेक्स्ट को यहाँ पे टाइप में जाके यहाँ पे क्रिएट आउटलाइन आपको करना होगा, नहीं तो आप फ़ोटो इसके अंदर पुट नहीं कर पाइएगा। सिंपल है, आसान है। और भी कुछ जानना चाहते हैं Adobe InDesign से रिलेटेड तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। और मेरा ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।